विद्यार्थियों, आप सभी का देवरिया सीनियर सेकेंडरी स्कूल के ऑनलाइन कक्षा में स्वागत है। आइए हम सभी ललद्यद की रचना, जिसका शीर्षक है वाक, उसका अध्ययन करते हैं। पहले भाग में कवित्री ने अपनी निराशा से उत्पन्न पीड़ा का बोध कराया। उन्होंने अपने मनुष्य, उन्होंने कहा है कि मनुष्य का जीवन कच्ची मिट्टी से निर्मित घड़े के स्वरूप है। जैसे कच्ची मिट्टी से बने हुए बर्तन में जल ठहरता नहीं है, वैसे ही यहाँ जीवन को माना है। बिना ईश्वर के प्रेम रूपी प्रेमाग्नि में तपे मनुष्य का जीवन अपूर्ण और अखंडित कहलाता है। कवित्री का पूर्ण विश्वास है कि केवल ईश्वर ही उसकी इस आवश्यकता को पूर्ण कर सकते हैं। कच्चे धागे से भवसागर में तैरती उसकी जीवन नैया को न डूबने देने का काम परमात्मा ही कर सकते हैं। वह कहती हैं कि मुझे ईश्वर के शरण में जाना है, ईश्वर भक्ति में मुझे डूब जाना है। उसकी अति शीघ्र वहाँ जाने की इच्छा सशक्त होकर के उन्हें व्याकुल कर देती है। यहाँ कवित्री ने ईश्वर प्रेम को पाने की अपनी आतुरता व्यक्त की है। उनका आशावादी दृष्टिकोण इस पहले काव्यांश में दिखाई पड़ता है। ये वाक शीर्षक है, यह जो है कविता कश्मीरी भाषा का अनुवादित रूप है। कवित्री ने वाक काव्य शैली को अपनाया है। भाव सागर पार में अनुप्रास अलंकार है, रह रह में पुनरुक्त प्रकाश अलंकार है। विद्यार्थियों, आइए जो काव्यांश की दूसरा भाग है उसका अध्ययन करते हैं। खा खाकर कुछ पाएगा नहीं, न खाकर बनेगा अहंकारी, सम खा तभी होगा संभावी, खुलेगी सांकल बंद द्वार की। यहाँ सम शब्द का अर्थ है इंद्रियों का निग्रह, इंद्रियों को बस में करना। संभावी शब्द करता है समता की भावना। खुलेगी सांकल बंद द्वार की, खुलेगी सांकल का अर्थ है चेतना व्यापक होगी। कवित्री ने इस काव्यांश में सबको समझाते हुए कहा है कि धार्मिक रूढ़िवादिता और बाहरी आडंबरों से हटकर सभी को समान समझना, सबके प्रति समान भाव रखते हुए अहंकार को तिलांजलि देना, अहंकार को दूर रखना, अहंकार से दूर रह करके कवित्री ने सरलता को अपनाने की आवश्यकता है, इसके बारे में बताया है। कवित्री सभी मनुष्यों को अपने संबोधन द्वारा कहती हैं कि अपना सर्वस्व समर्पित करने में ही ईश्वरीय आराधना की अवस्था में प्रवेश होता है। उस समय ऐसा लगेगा जैसे कुछ मिला ही नहीं, परंतु ईश्वरीय कृपा, अनुग्रह सबको समान रूप से प्राप्त होता है। तथा जब मनुष्य इस अखंडता, इस अखंड सत्ता को खंड खंड करके भेद उत्पन्न कर उसे देखता है तो वह खुद उसकी मान्यताओं को श्रेष्ठ मान दूसरे लोगों को अपने से नीचा अर्थात श्रेष्ठ समझने लगता है। इस तरह से कवित्री कहती हैं कि अश्रेष्ठ समझना ये मनुष्य की दुर्बलता है। अतः कवित्री सबको परामर्श देती हैं कि मनुष्य को अहंकार से अलग होकर और आडंबरों से ऊपर उठकर अपने अंतःकरण के विकास का प्रयास करना चाहिए। सबको समान समझ संभाव उत्पन्न करना चाहिए। इससे चित्त की विशालता, इससे हृदय की विशालता और मन की शुद्धता बढ़ करके चेतना शक्ति व्यापक बन जाती है। मन द्वारा आत्मा पर लगी अज्ञान की सांकल ढीली हो जाती है। सांकल का अर्थ है कुंडी। जैसे दरवाज़ा हम बंद करते हैं तो वो कुंडी लगाते हैं तो उसी को सांकल कहते हैं। तो कहती हैं कि मन द्वारा आत्मा पर लगी अज्ञान की सांकल ढीली हो जाती है तथा मन और मस्तिष्क प्रकाश और ऊर्जा से ओतप्रोत हो करके पूर्णतः पूर्ण हो जाते हैं। इस तरह से कवित्री ने इस काव्यांश में सभी को यह संदेश दिया है कि मनुष्य को धार्मिक रूढ़िवादिता और बाह्य आडंबरों से हट कर रहना चाहिए। अहंकार का त्याग करना चाहिए और सबको समान भाव से देखना चाहिए। ईश्वर की कृपा से ही यह संभव है। बिना ईश्वर की कृपा से यह संभव होना मुश्किल है। मनुष्य को श्रेष्ठ मानना अपने आप को और दूसरे लोगों को अपने से नीचा बताना, यह उसकी कमजोरी है। मनुष्य को अहंकार से अलग होकर के, अहंकार रहित होकर के, आडंबरों से ऊपर उठ करके अपने अंतःकरण का विकास करना चाहिए। कवित्री ने ये बताया है कि मनुष्य जो है अपना स्वार्थ सिद्ध करने के लिए अपने जीवन के लक्ष्य को भूल जाता है। ईश्वर की कृपा से मनुष्य जीवन मिला है तो उसे हमें भक्ति में लगाना चाहिए। परमात्मा के बारे में पूरे लगन, पूरी भक्ति के साथ, पूरे मनोयोग के साथ हमें उसका स्मरण करना चाहिए। मनुष्य को अखंड सत्ता से को खंड खंड करके उसका भेद उत्पन्न नहीं करना चाहिए। इस तरह से कवित्री इस काव्यांश में ये बताती हैं कि हमें अहंकार भाव त्याग करके और बाह्य आडंबरों से दूर रह करके सबको समान भाव, क्षमता का भाव हमारे मन में होना चाहिए, तभी हमारे मन की अज्ञानता समाप्त होगी। और मन की जब अज्ञानता समाप्त हो जाएगी तो हमारा मन और मस्तिष्क ऊर्जा से भर जाएगा। विद्यार्थियों, इस काव्यांश को आप फिर से पढ़ेंगे और आशा है कि आपके समझ में आया होगा। जो समझ में नहीं आएगा उसे आप पूछेंगे। धन्यवाद।